अठारह जनवरी की मॉर्निंग में मेरे भाई को अटैक आया और इनकी पोजीशन ऐसी थी कि मैं इन्हें एंबुलेंस में भी सांस देता हुआ आया यहाँ पर। और यहाँ आकर के डॉक्टर साहब मिले, डॉक्टर अभिषेक सर, और उन्होंने फिर बहुत इमरजेंसी में भी इन्होंने ढाई तीन घंटे तक एफर्ट्स किए। उसके बाद में फिर आईसीयू ले गए। आईसीयू में भी एफर्ट्स किए तो इनकी बहुत ही मतलब बीपी बहुत लो हो रहा था, हार्ट बीट बहुत कम हो रही थी। और लेकिन सर ने बड़ी हिम्मत दिखाई, हमें पता नहीं, हमारे साथ तो चमत्कार हुआ, हमें आशा नहीं लग रही थी मेरे भाई को स्ट्रोक पे स्ट्रोक आ रहे थे, लेकिन सर ने इनको जीवन दान दिया जी। आज मेरा भाई बिल्कुल ठीक है और ये सर की कृपा से है। हम तो कहते हैं कि ये Hospital और सर के हाथ में हमेशा यश बना रहे और सर ऐसे ही हम जैसे लोगों की सहायता करते रहे।
अ, मैं doctor Abhishek Singh, consultant cardiologist, Manipal hospital Ghaziabad. इस तरीके के पेशेंट जैसे ये आए थे, इनको ट्रीट करने के बाद ही आपको इस प्रोफेशन में, अपने प्रोफेशन में और अपने काम में फेथ और बढ़ता है। एक यंग पर्सन है जिन्हें पहले से कोई डिजीज़ नहीं थी, इन्हें सडनली Heart Attack हुआ। पेशेंट बहुत सीरियस कंडीशन में थे। फैमिली ने सही डिसीजन लिया कि इन्हें तुरंत अस्पताल में ले जाने की ज़रूरत है और ट्रीट कराने की ज़रूरत है। वो अपनी ओर से सारे एफर्ट्स लेते हुए हमारे पास आए थे, बट अनफॉर्चुनेटली जब पेशेंट आए तो हमने देखा कि इनको दो दिन पहले से कुछ इशू शुरू हो गए थे, हार्ट की फंक्शनिंग बिल्कुल नहीं आ रही थी। ईसीजी के चेंजेस ये बता रहे थे कि ये प्रोलॉन्ग्ड Heart Attack का केस है जिसमें कि काफ़ी डिलेड प्रेजेंटेशन हो गई है। हमने पेशेंट को स्टेबलाइज करने की कोशिश की, बट ये स्टेबल हो नहीं रहे थे, बीपी नहीं आ रहा था, बार बार शॉक और सीपीआर की ज़रूरत पड़ रही थी। हमने और चीज़ें ट्राई करने की कोशिश की। जब हमने देखा कि पेशेंट बार बार अरेस्ट हो रहा है और हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है, कंजर्वेटिव नहीं रख सकते पेशेंट को, हमने फैमिली से एक कंसेंट मांगी कि आप हम पे फेथ रखो और हमें एक बार को अटैम्प्ट लेने दो लैब में। हम इनके हार्ट को चलाने के लिए एक टेम्प्रेरी पेसमेकर डाल के और उसके बाद प्रोसीजर करने की कोशिश करते हैं। जिस नस ने Heart Attack दिया है उसे खोलने की कोशिश करते हैं। अगर हम सफल हो पाए तो शायद एक परसेंट चांस है कि हम पेशेंट को बचा पाए। बेस्ट पार्ट ये था कि फैमिली ने हमें इमीडिएटली गो अहेड दे दिया कि ठीक है, आप जो भी करना चाहते हैं कीजिए और हम हर आउटकम को एक्सेप्ट करेंगे। ये सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है किसी भी ट्रीटमेंट में, पेशेंट फैमिली का फेथ कि हाँ चीज़ें ठीक होंगी और हम डॉक्टर और Hospital के साथ हैं। इसके बाद हमने पेशेंट को सीपीआर करते हुए और मल्टीपल टाइम शॉक्स की भी ज़रूरत पड़ी, शिफ्ट किया है कैथ लैब में।
जहां हमने पहले इनको एक टेम्प्रेरी पेसमेकर डाला है कि इनके हार्ट के रिदम को एटलीस्ट हम चलाते रख सके, बीच में रुके नहीं हार्ट। बीच में बहुत फास्ट भी हो जाती थी, जिसको हम वी टी वी एफ कहते हैं, जिसको हमें शॉक दे के रिवर्ट भी करना पड़ता था। कंटिन्यूस सी पी आर चल रहे थे, हमारा critical केयर का टीम और एनेस्थीसिया टीम इंट्यूबेट कर रहे थे पेशेंट को और रेस्पिरेशन को मेंटेन करने की कोशिश कर रहे थे। With ongoing all this हमने पेशेंट को एंजियोग्राफी करी, जिसमें हार्ट की तीनों नसों में बीमारी थी, ट्रिपल वेसल डिजीज़ था, बट जो अभी प्रॉब्लम आई थी वो अभी आई थी एल ई डी, जो हार्ट के अराउंड हाफ से ज़्यादा हिस्से को अकेले ब्लड सप्लाई करती है, वो बंद हो गई थी उसकी वजह से, जिसे हमने इमीडिएटली खोला, ट्रीट किया और उसके बाद क्लीन करने के बाद उसको हमने स्टेंट किया। एक बार जब उस एरिया की ब्लड सप्लाई शुरू हुई, फिर पेशेंट ने इंप्रूव करना शुरू किया और धीरे धीरे करके पेशेंट्स के वाइटल स्टेबल होने लगे और हार्ट की रिदम स्टेबलाइज होने लगी। इसके बाद हमने पेशेंट को आईसीयू में लिया। नेक्स्ट कुछ दिनों तक हमें लगातार पेशेंट को आईसीयू में रखना पड़ा और धीरे धीरे करके पेशेंट स्टेबल होते गए एंड लकीली हम इनको अगले कुछ दिनों में स्टेबलाइज करके डिस्चार्ज कर पाए और आज ये हमारे पास ओपीडी में फॉलोअप के लिए आए हैं, बिल्कुल हेल्दी कंडीशन में, और अभी इनको इस समय कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है।
मतलब है मलखान अपना बिल्कुल ठीक हूँ।
मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ जी। डॉक्टर साहब का बहुत बहुत धन्यवाद, जिनकी वजह से आज मैं स्वस्थ यहाँ पर बैठा हुआ हूँ।